विधानसभा सत्र 2023 के पहले दिन कटनी विधायक संजय पाठक पूरी तरह भारतीय परिधान में नजर आए और धोती कुर्ता पहनकर भारतीय संस्कृति को अपनाने का संदेश भी दिया। MP NEWS के editor in chief doctor Mahendra Singh के साथ एक्सक्लूसिव बातचीत में उन्होंने कहा कि कटनी की जनता की आवाज सदन में उठाऊंगा, जबकि मंत्री बनने के सवाल पर पाठक ने इसे संगठन का कार्यक्षेत्र बताया। देखिए ये खास बातचीत।
विधानसभा 2023 का आगाज हो चला है, सत्र का पहला दिन है। संजय पाठक जी हमारे साथ हैं, युवा चेहरा है, मुस्कुराता हुआ सदन में अपनी आवाज़ बुलंद करेंगे। पाँच साल जनता की बात उठाने वाले हैं, शपथ ले ली है संजय भैया, किस तरह से विधानसभा में जनता से सरोकार रखने वाली आवाज़ को उठाएंगे?
देखिए, जनता के हित के मुद्दे और क्षेत्र के विकास और प्रदेश के विकास के लिए तो सदैव ही बात अपनी रखी है। और सबसे अच्छी बात यह है कि भारतीय जनता पार्टी की सरकार के माध्यम से जब भी जो भी बात जनहितैषी योजनाओं से संबंधित हो या जनहितैषी कोई भी बात अगर कभी रखी है तो उसको पूर्ण किया गया है। और यही भारतीय जनता पार्टी की खूबी है कि जहाँ एक तरफ कार्यकर्ता जो होते हैं वो कार, पार्टी का कार्य तो करते हैं, लेकिन उसके साथ सेवा भाव के साथ जनता की सेवा करते हैं। तो इस हमारे मंदिर में, इसे हम मंदिर ही कहते हैं, आज इस मंदिर में शपथ हुई है ईश्वर की, परम पूज्य गुरुदेव के आशीर्वाद से मैं एक बार फिर से सेवा करने के लिए हाजिर हूँ।
आपका लुक बदला बदला है, ये धोती और ये कुर्ता पूरा भारतीय परिधान में, तो संस्कृति की झलक भी है। और क्या ये माना जाए ये आपका ऑल टाइम फेवरेट ड्रेस हो गया अब MLA के तौर पर?
देखिए, ये हरिहर तीर्थ की एक परिकल्पना, ईश्वरीय परिकल्पना मेरे मन मस्तिष्क में आई थी। और वो हरिहर तीर्थ जो निर्माण होने जा रहा है, जिसमें चार धाम के मंदिर बन रहे हैं, बारह ज्योतिर्लिंग बन रहे हैं, नौ देवियों का स्थान, शबरी माता का मंदिर, साथ में निषाद राज का मंदिर और उसके साथ साथ भारत माता का भी मंदिर बनने जा रहा है। भगवान परशुराम जी की एक सौ आठ फीट की विग्रह खड़ी हो रही है, भगवान श्री कृष्ण के विराट स्वरूप की हो रही है। तो जब उस परिकल्पना को मेरे मन मस्तिष्क में आई तो उसको साकार जब हम करने गए और जून में उसका भूमि पूजन हुआ तो देश के सभी महानतम ईश्वर स्वरूप संत उस भूमि पूजन के अवसर पर आए। तभी से मैंने अपने जो मेरा धर्म है, जो मेरी सनातनी परंपरा है, उसको परिवेश को धारण कर लिया था।
इस बार कटनी की जनता का सपना पूरा होगा, सत्ता में भागीदारी और मिलेगी, बढ़ने वाला है कटनी का जो राजनीतिक कद है, और भविष्य में क्या मंत्री के तौर पर हम संजय पाठक जी को देख पाएंगे?
मैं इतना ज़रूर आपको विश्वास दिलाता हूँ कि कटनी के विकास में कहीं कोई कसर बाकी नहीं रहेगी। रही बात भारतीय जनता पार्टी में पदों के लिए, तो भारतीय जनता पार्टी में कार्यकर्ताओं को अपनी मेहनत करना है। पद किसी भी प्रकार के हों, वो शीर्ष नेतृत्व ही आपकी क्षमता को देख के, योग्यता को देख के करते हैं। और उसमें मैं कुछ नहीं बोल सकता, ये प्रश्न तो किसी वरिष्ठ से पूछिए आप।
तो जनता ने जीत का तिलक लगा दिया है और संजय पाठक जी कटनी की जनता के सेवा के लिए अब निकल पड़े हैं। सदन में शपथ ले ली है, आने वाले कल में क्या और भी शपथ वो लेने वाले हैं फिलहाल है सस्पेंस, लेकिन इतना जरूर तय है कि कटनी से सत्ता में भागीदारी के संकेत साफ तौर पर दिखाई देने लगे हैं। फिलहाल मेरे सहयोगी अरुण यादव के साथ doctor Mahendra Singh, MP news, Bhopal.